सो हेलो बच्चा लोग, welcome back to the revision series. एक ऐसा सीरीज जो कि सारे जेईई एस्पिरेंट के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आज हम लोग यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं लॉज ऑफ मोशन के बारे में, और मुझे पता है कि काफ़ी बच्चों का ये एक पेनफुल एरिया है, तो ध्यान से इस पूरे सेशन को सुनिएगा, राइट। यहाँ पे आपके सामने टेबल बना हुआ है कि क्या-क्या हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं कुछ कॉमन फोर्सेस के बारे में, Static Equilibrium प्रॉब्लम्स के बारे में, Pulley Block System के बारे में, right, concept of weighing machine, spring balance, spring cutting and combination का जो एक, uh, कॉन्सेप्ट है उसके बारे में, राइट। एफबीडी में फ्री बॉडी डायग्राम बनाते वक्त जो एक बहुत क्रिटिकल पॉइंट होता है उसके बारे में हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे। सूडो फोर्स के बारे में समझेंगे, वेरिएबल फोर्सेस वाले प्रॉब्लम्स के बारे में समझेंगे, right. And at the end I will show you some important links जो कि ऑलरेडी हमारे चैनल पे है, लेकिन आप में से शायद कईयों को नहीं पता है इसके बारे में, ठीक है। चलिए तो हम लोग इसको शुरू करते हैं। आगे बढ़ने से पहले ये जो हमारा टेलीग्राम चैनल है Eduniti फॉर फिजिक्स, इसको ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिएगा। यहाँ पे भी हम लोग अपने पीडीएफ्स एंड कंटेंट्स को शेयर करते हैं ताकि आप कुछ भी ना मिस करें। चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, अ, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारे चैनल पे हमने अभी तक जितने भी टॉपिक्स को रिवाइज किया है सभी का यहाँ पे नाम है और उसके बाजू में इसका लिंक है, और ये जो पीडीएफ है ना ये आपको नीचे मिल जाएगा। तो आप इसको डाउनलोड करेंगे, आप इस लिंक पे क्लिक करेंगे और आप डायरेक्टली उस वीडियो तक पहुंच जाएंगे। कंप्लीट ट्वेल्थ हमारा यहाँ पे हो चुका है और इलेवेंथ में भी हमारा मेजॉरिटी टॉपिक्स हो चुका है और जो भी यहाँ पे बच रहा है वो भी आपको आ जाएगा, ठीक है। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं and let us start this topic. अगर हम लोग यहाँ पे ब्रॉडली क्लासिफाई करें कि किस, किस टाइप का सवाल बनता है हमारा लॉज ऑफ मोशन में, तो दो ही वैरायटी होता है। एक होता है आपका Static Equilibrium, जहां पे आपका सिस्टम पे, सिस्टम पे लगने वाला जो नेट फोर्स है वो जीरो होता है और बॉडी मेरा रेस्ट पे होता है, इक्विलिब्रियम पे है। और दूसरा होता है जहां पे अनबैलेंस्ड फोर्स होता है, यानी कि एक नेट फोर्स एग्जिस्ट करता है जिस कारण से मेरे बॉडी के पास एक एक्सेलरेशन होता है। And we tend to use this Newton second law of motion which is F is equal to M A. Clear है एकदम यहाँ पे। और तीसरा लॉ जो है वो आप सभी को पता होता है that every action has an equal and opposite reaction, right. Forces हमेशा पेयर में आपको एग्जिस्ट करते हैं और दो डिफरेंट बॉडीज पे लग रहा होता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हमारे पास यहाँ पे चार कॉमन वैरायटी का फोर्सेस है जो कि हम लोग डील करेंगे। एक है आपका वेट विच इज एम जी, जो कि हर बॉडी पे लगता है due to the earth gravitational pull. ये हमारा एक्सटर्नल फोर्स कहलाता है। और ये जो तीन है ये बेसिकली हमारा इंटरनल फोर्स कहलाता है। नॉर्मल जो कि जब दो बॉडी कांटेक्ट में होते हैं तब लगता है। टेंशन यानी कि जब आपका स्ट्रिंग टॉट हो यानी कि तनाव में हो तब उसमें टेंशन फोर्स लगता है। और फ्रिक्शन आप सभी को इसके बारे में पता ही है। फ्रिक्शन को हम लोग हालांकि एक सेपरेट वीडियो में डिटेल में डील करेंगे, क्लियर है एकदम? अच्छा, अब यहाँ पे बात करते हैं mg के बारे में, यानी वेट। अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखें तो आपको फोर्सेस के द्वारा यहाँ पे डायग्राम में दिखा दिया गया है कि कोई भी बॉडी हो उस पे आपको mg लगता है, अगर बॉडी का मास m दिया हुआ है तो, और mg हमेशा आपको वर्टिकली डाउनवर्ड्स लगता है, अर्थ के सेंटर के तरफ लगता है। क्लियर है एकदम? यहाँ पे भी देखिए, यहाँ पे भी देखिए और यहाँ पे भी आप देख सकते हैं। अगर हम लोग बात करें यहाँ पे नॉर्मल के बारे में, तो नॉर्मल बेसिकली आपको एक पुशिंग फोर्स होता है। जब कोई दो बॉडी आपस में कांटेक्ट में होता है तो एक बॉडी दूसरे को पुश कर रहा होता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये आपको एक ग्रीन ब्लॉक है जो कि आपको इस तरीके से फ्लोर पे रखा हुआ है, राइट। अब आपको पता है कि इस ग्रीन ब्लॉक पे अर्थ जो है डाउनवर्ड डायरेक्शन पे mg लगा रहा है, which means this block wants to go downwards, लेकिन वो जा नहीं सकता क्योंकि यहाँ पे एक सरफेस है, तो वो सरफेस को पुश करता है नीचे की तरफ with some contact force call N। अब अगर ये ग्रीन ब्लॉक इस सरफेस को नीचे पुश करेगा तो ये सरफेस भी ग्रीन ब्लॉक को ऊपर की तरफ पुश करेगा with the same reaction force capital N। तो आप देख सकते हैं दोनों हमेशा पेयर में एग्जिस्ट करता है, एक्शन रिएक्शन आप इसको कह सकते हैं, और ये हमेशा आपको कॉन्टैक्ट सरफेस के परपेंडिकुलर लगता है। यहाँ पे आप एक और एग्जांपल देख सकते हैं आपके सामने, यहाँ पे एक ये एक स्फीयर हो सकता है, सिलेंडर हो सकता है, राइट। इस तरीके से दो एजेस पे ये अटका हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं इस स्फीयर को अगर आप सिर्फ ध्यान से देखें तो इस तरीके से नॉर्मल N1 लग रहा है और यहाँ पे नॉर्मल N2 लग रहा है। अब ये आपको इस सर्कुलर पोर्शन का प्रॉपर्टी है जिसके वजह से ये जो नॉर्मल है वो आपको हमेशा सेंटर से ही पास करेगा। अब ये जो लॉजिक है ना कि सेंटर से पास करेगा, इसी पे आपका न्यूमेरिकल सॉल्व होता है। क्लियर एकदम? यहाँ पे आप एक और सिस्टम देख सकते हैं, ये एक ब्लॉक है जो कि एक इंक्लाइन प्लेन पे रखा हुआ है, तो यहाँ पे भी कांटेक्ट है जिस कारण से यहाँ पे नॉर्मल N1 exist कर रहा है, और यहाँ पे भी आपको कांटेक्ट है ग्राउंड और वेज के बीच में, जिस कारण से नॉर्मल N2 exist कर रहा है। ठीक है, normal is a pushing force, वो हमेशा बॉडी को पुश करता है। क्लियर एकदम? अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं tension. So unlike normal, tension is a pulling force. Normal pushing force था, टेंशन आपको एक पुलिंग फोर्स है जो धागे में लगता है, स्ट्रिंग्स में लगता है जब वो टेंशन में होता है, तनाव में होता है। क्लियर एकदम? अच्छा, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपको एक पुली है और इस तरीके से यहाँ पे एक धागा है, यहाँ पे भी एक ब्लॉक है, यहाँ पे भी एक ब्लॉक है। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से इस ग्रीन बॉडी पे धागा जो है ऊपर की तरफ इस पे टेंशन लगा रहा है, राइट। अगर हम लोग यहाँ पे इस, इस पुल्ली की बात करें तो यहाँ पे भी आप टेंशन को दिखा सकते हैं इस तरीके से, राइट। तो आप एक और चीज यहाँ पे ध्यान में रख सकते हैं, tension always acts away from the body and along the string, धागे के अलोंग लगता है और बॉडी से हमेशा दूर जाता हुआ आप उसको दिखाएंगे फ्री बॉडी डायग्राम में। यहाँ पे भी आप देख सकते हैं, अगर इस ग्रीन ब्लॉक की बात करें तो टेंशन यहाँ पे राइट साइड है, इस पुल्ली की बात करें तो टेंशन यहाँ पे लेफ्ट साइड है, ठीक है। अगर आपका धागा सेम है, ये स्ट्रिंग आप देखिए यहाँ से लेके यहाँ तक एक कंटिन्यूअस स्ट्रिंग था, तो इसमें टेंशन का जो मैग्नीट्यूड है वो हर जगह सेम ही रहने वाला है, अज्यूमिंग हमारा धागा मासलेस है, ठीक है। यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे एक स्ट्रिंग है, block, again a string and a block, तो यहाँ पे ये दोनों धागा अलग अलग है, डिसकंटिन्यूअस है, तो यहाँ पे टेंशन अगर आपने T1 माना है तो इस वाले में कोई और वेरिएबल T2 मानना पड़ेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आपको टेंशन दिखाना आना चाहिए, राइट। अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं हमारा जो सबसे पहला कैटेगरी ऑफ प्रॉब्लम है, that is your static equilibrium. आप देख सकते हैं ये आपका एक ब्लॉक है जो कि दो धागे से सस्पेंडेड है इस तरीके से, और ये रेस्ट पे है, ये इक्विलिब्रियम में है। और अगर आपका बॉडी इक्विलिब्रियम पे है, इसका मतलब है कि आपके बॉडी पे लगने वाला जो नेट फोर्स है वो जीरो है। तो इसको सॉल्व करने का दो तरीका होता है। पहला तरीका होता है which is the standard way of solving any static equilibrium problems, कि आप सबसे पहले तो इस ब्लॉक पे सारे फोर्सेस को दिखाएं, उसके बाद सारे फोर्सेस को एक्स एक्सिस में और वाई एक्सिस में रिजॉल्व कर दे, उसके बाद आप एक्स एक्सिस वाले फोर्सेस को बैलेंस करें और वाई एक्सिस वाले फोर्सेस को बैलेंस करें, ठीक है। ध्यान से देखिए, मान लेते हैं कि इस वाले धागे में टेंशन T1 है और इस वाले धागे में टेंशन T2 है, ठीक है। अब इस ग्रीन ब्लॉक को हमने यहाँ पे एक पॉइंट मास से डिनोट किया हुआ है, ठीक है। अब आप ध्यान से देखिए तो इस T1 का दो कंपोनेंट होगा, एक ऊपर की तरफ और एक राइट साइड होगा, राइट। ऊपर की तरफ हो जाएगा T1 sin theta one और राइट साइड हो जाएगा T1 cos theta one. Similarly इस T2 का भी दो कंपोनेंट होगा, एक ऊपर की तरफ हो जाएगा T2 cos theta, sorry left side आपका हो जाएगा T2 cos theta two और ऊपर की तरफ हो जाएगा T2 sin theta two, और इसका खुद का कोई मास होगा जिसके वजह से नीचे की तरफ mg लग रहा है। इस तरीके से हमने सारे फोर्सेस को y में और x में रिजॉल्व कर दिया, ठीक है। अब क्या आपका ये बॉडी तो भैया रेस्ट पे है ना, यानी कि जितना फोर्स आपको ऊपर लग रहा है उतना ही फोर्स नीचे भी होना चाहिए, राइट। यानी कि sigma F Y, total force acting along Y axis should be zero. तो हमने यहाँ पे क्या किया है, आप देख सकते हैं वाई एक्सिस पे ऊपर वाला फोर्स इज इक्वल टू नीचे वाला फोर्स एंड एक्स एक्सिस में राइट वाला force is equal to left वाला फोर्स। तो इस तरीके से आपके पास दो इक्वेशन बनता है, आप इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व करके T1 T2 की वैल्यूज को सॉल्व कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक और टेक्निक होता है which is called your Lami's theorem. Lami's theorem तभी लगा सकते हैं जब आपके बॉडी रेस्ट पे हो और उस पर एग्जैक्टली प्रिसाइसली तीन फोर्सेस लग रहा हो, ना कि ना ही तीन से कम ना ही तीन से ज़्यादा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो आपका बॉडी है यहाँ पे तीन फोर्स ही लग रहा था, टी वन, टी टू और डाउनवर्ड डायरेक्शन में एम जी। तो सबसे पहले तो हमने उन तीनों फोर्सेस को दिखा दिया है, T one, T two and M G. अब टी वन के अपोजिट कौन सा एंगल है वो आपको ढूंढना है, टी टू के अपोजिट क्या है वो देखना है, तो वो तो आप इजीली देख सकते थे। अगर आप ध्यान से देखिए ये एंगल थीटा वन है और यहाँ आपका डाउनवर्ड डायरेक्शन में एम जी था, राइट। तो एम जी के साथ टी वन कितना एंगल बना रहा है, एम जी के साथ टी वन कितना एंगल बना रहा है, that is 90 plus theta one. Similarly 90 plus theta two, तो ये जो बाकी थीटा थ्री बच गया that is nothing but 180 minus theta one plus theta two, ये आपको आ जाएगा बेसिकली इतना, ठीक है। 360 माइनस दिस माइनस दिस करेंगे तो इतना ही आपको बचेगा। क्लियर एकदम। अब यहाँ पे Lami's Theorem क्या बोलता है, टी वन वाला जो फोर्स है, राइट, टी वन फोर्स के अपोजिट वाला एंगल का आपको साइन लेना है। So T one upon sine 90 plus theta two, T two upon T two के सामने कौन सा एंगल है तो 90 प्लस थीटा वन, तो sine 90 plus theta one is equal to M G के सामने कौन सा वाला एंगल है थीटा थ्री, तो साइन थीटा थ्री। ये तीनों रेशियोज आपस में बराबर होंगे। अब इसके बाद आप दो दो का पेयर बना के इसको सॉल्व कर सकते हैं। एक बार आपने ये वाली इक्वालिटी ली और टी वन फाइंड आउट किया, एक बार आपने M G upon sine theta three को इसके बराबर इक्वेट किया तो टी टू यहाँ से आपको निकल के आ जाता है, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे आपके सामने यहाँ पे एक सवाल है, आप चाहो तो वीडियो को यहीं पे पॉज करो और इसको खुद से एक बार ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो सवाल में हमसे क्या बोलता है, ये आपका एक स्फेरिकल बॉल है जो कि इस तरीके से यहाँ पे इक्विलिब्रियम में टिका पड़ा है, ठीक है। हमसे यहाँ पे क्या पूछ रहा है, हमसे यहाँ पे पूछ रहा है कि ये जो आपका कॉन्टैक्ट है यहाँ पे कितना नॉर्मल लग रहा है और ये जो आपका कॉन्टैक्ट है यहाँ पे कितना नॉर्मल लग रहा है, ठीक है। अब इस सवाल को सॉल्व करने के लिए आप जो ट्रेडिशनल तरीका होता है उससे भी सॉल्व कर सकते हैं या फिर आप इसे Lami's Theorem से भी सॉल्व कर सकते हैं। हम लोग यहाँ पे इसे इंटेंशनली लामीज से ही सॉल्व करेंगे ताकि ताकि आपको एक आइडिया लग जाए कि कैसे सॉल्व करते हैं। क्लियर एकदम? ध्यान से देखिएगा। तो यहाँ पे हमने इस स्फेरिकल बॉडी को ऐसे बना लिया। अब यहाँ पे आपको एक नॉर्मल एन ए लग रहा होगा, राइट, इस तरीके से, और ये सेंटर से पास करता है, ये तो आपको पता ही है। तो हमने यहाँ पे एन ए दिखा दिया। अब ये वाला जो वॉल है वो आपको लेफ्ट साइड एक नॉर्मल एन बी लगाएगा और इसका जो मास होगा विच इज योर 50 केजी, उसके वजह से सेंटर से पास करेगा weight which is your 500 newton. Clear एकदम। अब हमें यहाँ पे पता करना है सबसे पहले कि एंगल्स क्या है, यहाँ पे हर दो एरो के बीच का एंगल क्या है। उसके लिए हम क्या करेंगे, इस डायग्राम को नीचे एक बार बना लेते हैं। ये आपका हो गया वो इंक्लाइन, ये एंगल 30 डिग्री है और ये रहा आपका वो एन ए। एक बार ये आपने एन ए ड्रॉ कर लिया तो आप देख सकते हैं ये एंगल 30 डिग्री है, विच मीन्स ये एंगल 30 डिग्री है।
यानी NA जो है वर्टिकल के साथ 30 डिग्री बना रहा है, NA जो है वर्टिकल के साथ 30 डिग्री है, तो NA और NB के बीच में कितना एंगल हो जाएगा, 30 plus 90 which is your 120 degree. ये 120 डिग्री है, ये वाला तो 90 दिख ही रहा है, तो जो बाकी बच रहा है दैट इज योर 150 डिग्रीज। अब तो अपना गेम ओवर हो गया है। अब आपको क्या करना है, आपको सिंपली लगाना है Lami's theorem which says that NA upon sine 90 is equal to this 500 upon इसके सामने 120 है, तो sine 120 is equal to NB और NB के सामने है 150, यानी कि साइन 150। अब हमने यहाँ पे क्या करना है, दो दो का पेयर बना के उठाना है। So NA is equal to what, sine 90 multiplied by 500 upon sine 120। Sine 120 होता है रूट थ्री बाई टू, सॉल्व किया तो इतना आ गया, राइट। उसके बाद क्या करेंगे, ये दोनों को लेंगे, ये दोनों को लेके आप एन बी सॉल्व करोगे तो इतना आ जाएगा 500 बटा रूट थ्री न्यूटन। क्लियर एकदम? तो सवाल मुश्किल नहीं है, लामी से हमने यहाँ पे किया है, आप इसको नॉर्मल तरीके से भी सॉल्व कर सकते थे, ठीक है। वाई और एक्स में इसको रिजॉल्व करके फोर्सेस को बैलेंस आउट कर देना। क्लियर एकदम? अच्छा, अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं Pulley Block System के बारे में। तो Pulley Block System में आपको जो एक टिपिकल पॉइंट आता है दैट इज, अगर ये आपका पुल्ली मासलेस है, जो कि हमारे लिए अजम्पशन रहता है, लॉज ऑफ मोशन में हम लोग जितने भी सवाल करते हैं उसमें अधिकतर सवालों में आपका पुल्ली मासलेस होता है। और अगर आपका पुल्ली मासलेस है तो ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे आपका दो धागा है, राइट। इसमें आपने टेंशन टी और टी अगर पकड़ लिया है तो ऊपर वाले में टेंशन आपको टू टी ही होगा, इन दोनों टेंशन के सम के बराबर ही होगा, क्योंकि आपका पुल्ली जो है वो मासलेस है। और अगर आपका पुल्ली मासलेस है तो उस पर हमेशा नेट फोर्स जीरो के बराबर ही होना चाहिए, because net force is equal to mass into acceleration. तो मास तो ऑलरेडी जीरो है, यानी कि पुल्ली पे नेट फोर्स हमेशा जीरो होना चाहिए। तो जितना टेंशन नीचे है उतना ही टेंशन ऊपर भी होना चाहिए। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है कि अगर यहाँ पे टी और टी है तो यहाँ पे टू टी ही होगा। क्लियर है एकदम? अच्छा, ओके। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं ये आपके सामने एक स्टैंडर्ड सा एटवुड मशीन है। हर बच्चे को इसके बारे में पता होता है, आपको इसका फॉर्मूला भी रटा होना चाहिए, याद होना चाहिए। आप देख सकते हैं ये आपके सामने एक सिंपल सा पुली है, ये धागा है और दोनों तरफ आपको एक एक ब्लॉक है। ये ब्लॉक आपको एम वन मास का है और ये वाला ब्लॉक आपको एम टू मास का है। क्लियर एकदम? मान लेते हैं कि आपका जो एम टू है वो एम वन से बड़ा है, तो ये ब्लॉक आपको नीचे जाएगा विद सम एक्सेलरेशन ए और ये ब्लॉक आपको ऊपर जाएगा with same magnitude of acceleration A. Clear है एकदम? अब हमें यहाँ पे पता करना होता है कि इस ए की वैल्यू क्या है और इस धागे में टेंशन कितना है। तो हम लोग इस डायग्राम में ही फ्री बॉडी डायग्राम बना रहे हैं बेसिकली। तो इस वाले ब्लॉक पे डाउनवर्ड डायरेक्शन में आपको लगेगा weight which is M one G, और धागे का tension away from the body लगता है तो टेंशन आपको लग रहा है ऊपर की तरफ। इस ब्लॉक पे देखो तो एम टू जी नीचे और टेंशन आपको ऊपर लगेगा। अब हमें यहाँ पे अनबैलेंस्ड इक्वेशन का इस्तेमाल करना है, यानी कि न्यूटन के सेकेंड लॉ का इस्तेमाल करना है, F is equal to M A लगाना है। अब यहाँ पे आप ध्यान से देखिए तो ये जो ब्लॉक है हमने अज्यूम किया था कि ये आपको नीचे एक्सेलरेट कर रहा है, यानी कि ये वाला फोर्स टेंशन से बड़ा होगा, तो हम क्या बोलेंगे, M two G minus tension is equal to M two into A, equation number one. Similarly इसके लिए हम लिखेंगे tension minus M one G is equal to M one into A, equation number two. आपके पास दो इक्वेशन है, दोनों को ऐड करेंगे तो आपको निकल के आ जाएगा एक्सेलरेशन, और उसकी वैल्यू को किसी भी इक्वेशन में डाल देंगे तो आपको टेंशन मिल जाएगा। यहाँ से टी की वैल्यू इतनी आती है, इसको याद कर लीजिए, two M one M two G upon M one plus M two, और एक्सेलरेशन आपको होता है M two minus M one upon M one plus M two whole multiplied by gravity. ठीक है, ये आपको डायरेक्ट फॉर्मूला इस्तेमाल हो सकता है, स्पेशली, uh, jee mains जैसे एग्जामिनेशन में, कभी-कभी एडवांस में भी इसका यूज़ पड़ जाएगा आपको। क्लियर एकदम। और यहाँ पे आप, uh, सिचुएशन से देखिए, यहाँ पे आपका एक ब्लॉक तो टेबल के सरफेस पे है और एक ब्लॉक आपको नीचे गिर रहा है। ठीक है, मान लेते हैं कि जो आपका एक्सेलरेशन है वो स्मॉल ए है, तो अगर ये ए से नीचे गिर रहा है तो ये आपको ए से राइट साइड मूव कर रहा होगा। ठीक है, हमें वो सारे फोर्सेस की तलाश है जो कि एक्सेलरेशन के अलोंग लग रही हो। अगर आप इस ब्लॉक को देखें तो इस पे आपको एम टू जी नीचे लगेगा, टेंशन आपको ऊपर लगेगा। ठीक है सर, अगर आप इस ब्लॉक को देखें तो यहाँ पे टेंशन तो राइट साइड है, एम वन जी नीचे है और कॉन्टैक्ट है तो नॉर्मल ऊपर है, राइट। अब हमें यहाँ पे बात करनी है इक्वेशंस की। इस ब्लॉक की इक्वेशन लिखेंगे तो M two G minus tension is equal to M two into A, very simple. इस ब्लॉक को अगर देखें तो ये ब्लॉक जनाब राइट साइड एक्सेलरेट कर रहा है और राइट डायरेक्शन में सिर्फ एक ही फोर्स लग रहा है, दैट इज टेंशन, यानी tension is whole and sole responsible for creating this acceleration. तो आप बोलेंगे T is equal to M one into A, यहां लिखा हुआ है, राइट। अब वर्टिकल डायरेक्शन में तो आपका ये ब्लॉक मूव नहीं करने वाला, यानी कि नॉर्मल जो है एम वन जी के बराबर होगा, तो ये भी लिख लिया। ठीक है, हालांकि ये इक्वेशन और ये इक्वेशन का इस्तेमाल करके ही आप टेंशन और एक्सेलरेशन निकाल लेंगे। ये आपको बस बता दिया गया है, इन केस यहाँ पे फ्रिक्शन होता तो नॉर्मल की ज़रूरत पड़ती थी। ठीक है, वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे फ्रिक्शन के बारे में। अभी यहाँ पे हमारे सारे सवाल में सरफेस स्मूथ है, there is no friction acting anywhere. Clear एकदम? ठीक है, अब यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, आपके सामने यहाँ पे एक और डायग्राम है।
यहाँ पे खास बात ये है, यहाँ पे खास बात ये है, ये आपको एक कंटिन्यूअस स्ट्रिंग है और यहाँ पे आपको एक डिफरेंट ही स्ट्रिंग है। और हमने अभी अभी देखा था कि अगर आपका पुल्ली मासलेस है, हमने इस वाले धागे में टेंशन जो है वो टी मान लिया है, तो इधर टी है, इधर टी है, तो यहाँ पे आपको टेंशन टू टी होगा। यानी आप जब इस ब्लॉक की एफबीडी बनाएंगे तो इस ब्लॉक पे आपको नीचे तो लगेगा एम टू जी, लेकिन ऊपर लगेगा टू टी। और इस ब्लॉक की अगर आप एफबीडी बनाएंगे तो इस पे आपको राइट साइड सिर्फ टी है। क्लियर है एकदम? अच्छा, अब यहाँ पे दोनों ब्लॉक्स का एक्सेलरेशन सेम नहीं होगा। इसको अगर आपने ए वन मान लिया है तो हमने मान लिया कि ये आपको जा रहा है नीचे ए टू से। अब, अब यहाँ पे आप जब इक्वेशंस लिखोगे तो दो ही इक्वेशन बनेंगे, लेकिन वेरिएबल तीन है, T, A two and A one. यानी आपको ए वन और ए टू के बीच में रिलेशन भी चाहिए होगा, और वो कैसे मिलेगा, इसका हमने एक शॉर्ट वीडियो ऑलरेडी बनाया हुआ है, सभी का लिंक आपको नीचे मिलेगा, फिर भी यहाँ पे आपको दोबारा से एक्सप्लेन कर दिया जाएगा। यहाँ पे हम प्रॉपर्टी इस्तेमाल करते हैं, that is sigma T dot A is zero. Sigma tension ये वेक्टर फॉर्म में है, dot A vector is equal to zero. ठीक है, इसका मतलब ये है इस ब्लॉक को अगर आप देखिए तो यहाँ पे टू टी आपको ऊपर लग रहा है और इस ब्लॉक का एक्सेलरेशन ए टू जो है वो नीचे है, राइट। तो डॉट प्रोडक्ट जब लोगे तो ये आपको हो जाएगा minus two T times A two, ठीक है, minus two T times A two. और यहाँ पे इस ब्लॉक पे टेंशन भी राइट साइड है, एक्सेलरेशन भी राइट साइड है, तो दोनों सेम डायरेक्शन में है, तो डॉट प्रोडक्ट सिंपली हो जाएगा T into A one. So T into A one minus two T into A two is equal to zero. तो यहाँ से आप देख सकते हैं ए वन जो है वो आ रहा है twice of A two, twice of A two, ठीक है, ए वन जो है वो ट्वाइस ऑफ ए टू है। इसका मतलब अगर आपने ए टू को स्मॉल ए माना है, यानी ए वन की जो वैल्यू है वो टू टाइम्स स्मॉल ए होगा। तो यहाँ से आपने ए वन और ए टू दो वेरिएबल को हटा के एक सिंगल वेरिएबल ए ले आया है। यहाँ पे एक्सेलरेशन ए है तो इसका एक्सेलरेशन टू ए होगा। इस बात को ध्यान में रखना है, इस बात को ध्यान में रखना है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको सिंपली इक्वेशन बनाना है। इस ब्लॉक की बात करें तो यहाँ पे आपको M two G minus two T is equal to mass into acceleration, और इस ब्लॉक की बात करें तो tension is the only force pulling this block right side, so T is equal to इसका mass M one into acceleration is two A. तो ये आपको इक्वेशन नंबर टू हो गया। आपके पास यहाँ पे दो इक्वेशन दो वेरिएबल है, आप इसको सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। इस टेक्निक को एकदम ध्यान में रखना है, ठीक। अच्छा, यहाँ पे एक और वैरायटी है, ये सेम डायग्राम आपको इवन एच सी वर्मा के एक्सरसाइज प्रॉब्लम में भी दे रखा है। यहाँ पे सिंपली हमने देखिए क्या किया है, ये जो ब्लॉक आपको पहले टेबल के सरफेस पे था उसे हमने डाल दिया है इंक्लाइन पे, बाकी और कुछ भी चेंज नहीं हुआ है।
यहाँ पे टेंशन अगर आपका टी है तो ये भी टी रहेगा, ये भी यहाँ पे टी रहेगा, लेकिन नीचे वाले में टेंशन आपको टू टी हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे भी एग्जैक्टली जो यहाँ पे हुआ था वही होगा कि अगर इसका एक्सेलरेशन ए था तो उसी लॉजिक से ये ब्लॉक आपको ऊपर चढ़ेगा विद द एक्सेलरेशन टू ए, ठीक है। अच्छा है, अब यहाँ पे एक डिफरेंस ये आया है कि आपका mg जो नीचे लगता उसका हमने कंपोनेंट लेना पड़ गया, एक along the incline which is m one g sine theta और परपेंडिकुलर टू द इंक्लाइन आ जाता है m one g cos theta where theta is the angle of the incline, right. अच्छा, तो इस ब्लॉक का आप यहाँ पे इक्वेशन लिखते तो आ जाता है m two g minus two T is equal to mass into acceleration. और इस ब्लॉक का लिखेंगे तो ध्यान से देखिएगा, ये ब्लॉक आपको ऊपर चढ़ रहा है, यानी ये जो टेंशन है इस वाले से बड़ा रहा होगा। So tension minus M one g sine theta is equal to M one multiplied by two times acceleration, equation number two, ठीक है। और इस डायरेक्शन में आपको ये ब्लॉक मूव नहीं करने वाला था, तो नॉर्मल जो है वो m one g cos theta के बराबर होगा, इसे लिख लिया है। हालांकि जब टेंशन और स्मॉल ए की वैल्यू को सॉल्व करना होगा तो equation number one and two are self sufficient. अब यहाँ पे हमसे कभी-कभी एक और सवाल पूछा जा सकता था कि ये जो पुल्ली है, ये जो पुल्ली है इस पे कितना फोर्स लग रहा है, या फिर ये पुल्ली जिस पॉइंट पे आपको अटैच्ड होगा वहां पे कितना फोर्स लग रहा है। सो बेसिकली आपको यही निकालना है कि इस पुल्ली पे कितना फोर्स लग रहा है। तो इस पुल्ली का अगर आप एफबीडी बनाए तो इस पे एक टेंशन इधर है और एक टेंशन इधर है, क्लियर एकदम, एक टेंशन ऐसा और एक टेंशन ऐसा, और ये टी की वैल्यू आपने इक्वेशन नंबर वन और टू को सॉल्व करके निकाला होगा। एक बार आपको टी पता चल गया है, आपको ये एंगल थीटा तो पहले से ही पता था, राइट, यही एंगल थीटा यहाँ पे भी होगा। तो अब आपको पता है कि ये जो दोनों टेंशन है इसके बीच का एंगल है पाई माइनस थीटा, और फिर आप इस रिजल्टेंट फोर्स का इक्वेशन लगाएंगे, यानी कि under root A square plus B square plus two A B cos theta, and you will get the resultant clamp force, right. Pulley पे कितना फोर्स लग रहा है, इस क्लैंप पे कितना फोर्स लग रहा है, सेम थिंग, क्लियर है एकदम, बढ़िया है। अब हम लोग यहाँ पे आगे बढ़ते हैं towards the concept of weighing machine, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है ना कि बहुत से बच्चों को एक कंफ्यूजन होता है कि आप जो वेइंग मशीन अपने घर पे इस्तेमाल करते हैं अपना वजन नापने के लिए, वो वेइंग मशीन आपका मास रीड करती है या फिर वो वेइंग मशीन आपका वेट रीडिंग करती है। ऐसा नहीं है। Weighing machine basically measures the normal force, right. आप इस वेइंग मशीन पे खड़े हो तो आपने इस वेइंग मशीन को डाउनवर्ड डायरेक्शन में धक्का मारा है विथ सम नॉर्मल, तो आप जितने मैग्नीट्यूड से उस वेइंग मशीन को धक्का मार रहे हो वही तो वो रीडिंग दिखाएगा, ठीक है। हालांकि आ, ये जो Weighing Machine होता है वो आपको कैलिब्रेटेड होता है किलोग्राम में रीडिंग दिखाने के लिए, राइट, लेकिन वो मेजर करता है नॉर्मल। तो रीडिंग क्या हो जाएगा, नॉर्मल अपॉन ग्रेविटी, क्योंकि वो केजीज में रीडिंग दिखाता है तो आपको उस नॉर्मल को ग्रेविटी से डिवाइड करके दिखाना पड़ेगा। तो जनरली क्या होता है कि हम लोग तो Weighing Machine के में, अम, जो हमारा रीडिंग है वो रेस्ट पे लेते हैं। Weighing Machine आपको रेस्ट पे होता है, हम उस पे जाके खड़े हो जाते हैं, तो वर्टिकल डायरेक्शन में हमारा कोई मूवमेंट है नहीं, तो हम पे लगने वाला जो नॉर्मल है वो हम पे लगने वाले mg के बराबर होना चाहिए, because we are at rest, right. So normal जो है वो बेसिकली mg के ही बराबर हो जाता है। और इसी तरीके से जब आप रीडिंग की बात करते हो तो mg नॉर्मल mg के बराबर है, तो mg बाई g m के बराबर होता है। तो जो हमारा एक्चुअल मास है वही रीडिंग भी दिखा देता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अलग-अलग सिचुएशन भी बन सकता है। मान लीजिए हम जिस Weighing Machine पे खड़े हैं, this entire setup is accelerating either upwards और डाउनवर्ड्स। तो अगर ये पूरा सेटअप अपवर्ड डायरेक्शन में एक्सेलरेट करेगा तो आप ध्यान से देखिए हमारे ऊपर नॉर्मल लग रहा है अपवर्ड डायरेक्शन में, mg नीचे लग रहा है, and if I am accelerating upward with some acceleration a, तो हम लिखेंगे n minus mg is equal to m into a, यानी नॉर्मल कितना हो जाएगा, मास इनटू ब्रैकेट में ग्रेविटी प्लस एक्सेलरेशन। तो आप देख सकते हैं नॉर्मल बढ़ गया, it has increased, it has increased. So reading कितना हो जाएगा, नॉर्मल अपॉन ग्रेविटी, यानी कि m bracket 1 plus a by g. And this is the reason why we feel heavier, right. आपने बहुत सारे अम्यूजमेंट पार्क में भी देखा होगा कि आप जब किसी राइड पे होते हो और वो राइड अपवर्ड डायरेक्शन में एक्सेलरेट करती है तो आपको एक भारीपन महसूस होता है, यू फील हेवियर, हेवियर। तो यही कारण है, आपका जो मास था m उससे ज्यादा ही रीडिंग दिखाने वाला है उस वक्त। और अगर ये पूरा सिस्टम डाउनवर्ड डायरेक्शन में एक्सेलरेट करता इस तरीके से, तब आप क्या बोलते हैं, mg minus normal. So mg minus normal is equal to mass into acceleration. तो यहां से आपका नॉर्मल देखिए mg m into g minus a आया है, राइट। तो रीडिंग कितना हो जाएगा, m bracket 1 minus a by g. यही कारण है कि जब आप एक सिस्टम में बैठे हो और वो सिस्टम नीचे एक्सेलरेट कर रहा है, देन यू फील लाइटर, आपको एक हल्कापन महसूस होता है, ठीक है, ओके। तो इन सब बातों को ध्यान में रखना है। और यहाँ पे आप एक और चीज देख सकते हैं कि आपका ये जो रीडिंग आया है वो है 1 माइनस ए बाई जी। अगर एक्सेलरेशन ग्रेविटी के ही बराबर हो जाए तो रीडिंग हो जाएगी जीरो, और उसी कंडीशन को कहते हैं वेटलेसनेस, यानी कि अगर नॉर्मल जीरो हो जाए तो उसे ही हम कहते हैं वेटलेसनेस, ठीक है, एकदम बढ़िया है। अब सेम लॉजिक पे आपका बेस्ड होता है कॉन्सेप्ट ऑफ Spring Balance. तो यहाँ पे हमारे, अ, सामने आप देख सकते हैं ये एक स्प्रिंग है, एक Spring Balance है और उसमें बेसिकली स्प्रिंग ही होता है, ठीक है। Spring balance basically measures the tension in the string attached to it.
अब ये आपका Spring Balance है, यहाँ पे एक हुक है, हुक से आपने एक मास को लटका दिया है, तो इस मास के वजन के वजह से ये स्प्रिंग जो है इलोंगेट करता है और यहाँ पे एक पॉइंटर होता है जो कि पहले शायद ऊपर था, लेकिन इस इस स्प्रिंग के इलोंगेट होने की वजह से ये पॉइंटर भी नीचे आ जाता है और यहीं पे आपको एक रीडिंग दिख जाती है, राइट। ये रीडिंग आपको दिख जाती है, क्लियर एकदम। अब ये रीडिंग क्या होता है, तो यहाँ पे ये जो आपका स्ट्रिंग है उसमें अगर टेंशन टी है तो रीडिंग होता है simply tension upon gravity, T by G, right. Weighing scale में था एन बाई जी, यहाँ पे है टी बाई जी। और अगर ये पूरा सिस्टम अभी रेस्ट पे है, राइट, ये यानी कि ये जो मास है अगर वो रेस्ट पे है तो इस मास पे तो टेंशन ऊपर लगेगा टी और इस मास का नीचे mg है, तो टी बेसिकली mg के बराबर है। तो यहाँ पे अगर पूरा सिस्टम रेस्ट पे था तो mg बाई जी हो जाएगा, विच इज सिंपली m, यानी कि रेस्ट पे ये जो Spring Balance रीडिंग दिखाता है वो आपको इस मास के एक्चुअल क्वांटिटी के बराबर ही दिखाता है। क्लियर एकदम। अच्छा, एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए आपके सामने यहाँ पे क्या है, ये आपको आ, एक ब्लॉक है फाइव के जी का, ये टेन के जी का, और इस धागे में बीच में आपको यहाँ पे एक Spring Balance जो है वो डाल दिया गया। अब हमसे पूछता है कि Spring Balance का रीडिंग कितना है, तो हमें सिंपली क्या पता करना है कि इस धागे में यहाँ पे टेंशन कितना है। तो आप तो ऐसा अज्यूम कर लो कि यहाँ पे कोई Spring Balance था ही नहीं और चुपचाप पता कर लो कि इस धागे में टेंशन कितना है। एक बारी टी पता चल गया तो टी बाई जी करोगे तो रीडिंग आ जाएगा। क्लियर है? तो क्या करना है हमें, हमने यहाँ पे बेसिकली फाइव के जी का एफबीडी बनाना है, राइट। नीचे लगेगा फिफ्टी न्यूटन, ऊपर टेंशन टी, इस वाले पे नीचे हंड्रेड और ऊपर टेंशन टी, राइट। ये टेन के जी भारी है तो मान लेते हैं कि ये नीचे जा रहा है विद सम एक्सेलरेशन ए, तो ये ऊपर जा रहा होगा with the same acceleration A. इसका इक्वेशन लिखा, इसका इक्वेशन लिखा, सॉल्व करेंगे आपको टी निकल के आएगा two hundred upon three newton, तो रीडिंग कितना हो जाएगा twenty by three K G. Simple है एकदम, क्लियर एकदम। अच्छा, अब यहाँ पे बात कर लेते हैं स्प्रिंग कट एंड कॉम्बिनेशन के बारे में। तो मान लीजिए आपके पास एक बड़ी सी स्प्रिंग है जिसका स्प्रिंग कांस्टेंट के है और इस स्प्रिंग का जो लेंथ है वो एल है। तो प्रॉपर्टी ये कहता है कि जो स्प्रिंग कांस्टेंट और लेंथ का प्रोडक्ट होता है वो हमेशा कांस्टेंट होगा, ठीक है। कहने का मतलब है कि मान लीजिए आपने स्प्रिंग को कट किया है दो अलग अलग लेंथ में, एक एक का लेंथ एल वन है और दूसरे का लेंथ आपको एल टू है। तो हमें पता करना है कि अब इसका स्प्रिंग कांस्टेंट के वन और के टू की वैल्यू क्या क्या होगी, राइट। ये मत मान लीजिएगा कि स्प्रिंग कांस्टेंट तो भैया सेम रहने वाला है, आपने स्प्रिंग के लेंथ को छोटा बड़ा किया है तो स्प्रिंग कांस्टेंट भी आपको वेरी करेगा, लेकिन हमारे पास प्रॉपर्टी क्या है कि भैया जो प्रोडक्ट है वो सेम रहने वाला है, यानी K one into L one should be equal to K into L. उसके हिसाब से के वन की वैल्यू क्या हो जाएगी, K L upon L one, similarly K two हो जाएगा K L upon L two. तो ये बात आपको ध्यान में रखना चाहिए कि स्प्रिंग को कट करने से स्प्रिंग कांस्टेंट क्या होता है, ठीक है।
मान लीजिए कि आप कॉम्बिनेशन कर रहे हो, राइट, ये वैरायटी का आपको ज़्यादा इस्तेमाल होता है सिंपल हार्मोनिक मोशन में। आपके पास यहाँ पे दो स्प्रिंग है, दोनों का ही अलग अलग स्प्रिंग कांस्टेंट है K1 and K2, आपने इनको सीरीज में रखा हुआ है। तो इन दोनों स्प्रिंग को हम लोग बेसिकली एक सिंगल स्प्रिंग से रिप्लेस कर सकते हैं और उस स्प्रिंग का जो इक्विवेलेंट स्प्रिंग कांस्टेंट होगा that is given by one by K equivalent is equal to one by K one plus one by K two. Formula जो है वो देखने में बिल्कुल एग्जैक्टली वैसा ही है जैसे कि दो रेजिस्टेंस आपको पैरेलल में हो, और अगर आपका दो स्प्रिंग पैरेलल में है तब जो उसका इक्विवेलेंट स्प्रिंग कांस्टेंट होगा दैट इज सिंपली समेशन यानी कि के वन प्लस के टू। तो ये जो फॉर्मूला है वो एग्जैक्टली वैसा ही है जैसे कि दो रेजिस्टेंस आपका सीरीज में हो। तो इस तरीके से आप इसके फॉर्मूले को याद रख सकते हैं। क्लियर एकदम? अच्छा, अब यहां पे हम लोग बात करते हैं फ्री बॉडी डायग्राम बनाते वक्त एक इंपॉर्टेंट पॉइंट का, और वो इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि हमें फ्री बॉडी डायग्राम बनाते वक्त सिस्टम को सेलेक्ट करना पड़ता है, यानी कि हम किस बॉडीज पे फोर्सेस को दिखाएं। आप सिस्टम तभी एक से ज़्यादा बॉडी को अज्यूम कर सकते हैं, एक से ज़्यादा बॉडीज को भी आप सिस्टम तभी अज्यूम कर सकते हैं जब दोनों बॉडीज का एक्सेलरेशन एग्जैक्टली सेम हो। एक बॉडी दूसरे पे स्लिप नहीं करनी चाहिए। Two or more bodies can be taken as system if all bodies have same acceleration. कहने का मतलब है कि यहाँ पे आपके सामने एक वेज है जिसका मास m2 है और इसके ऊपर एक ब्लॉक है जिसका मास m1 है, ठीक है। इस वेज पे राइट साइड आपने F1 फोर्स लगाया, जिस कारण से दोनों साथ साथ ट्रैवल कर रहे हैं विथ एक्सेलरेशन A1, ठीक है। <clears throat> M1 does not slip, yellow वाली ब्लॉक वेज पे स्लिप नहीं कर रही है। अगर ऐसा है, अगर ये दोनों एक साथ सेम एक्सेलरेशन से मूव कर रहे हैं तो हम इन दोनों को as a single entity treat कर सकते हैं, एज अ सिस्टम ट्रीट कर सकते हैं, और हम कह सकते हैं that this F1 is equal to mass into acceleration, यानी कि F1 is equal to M1 plus M2 multiplied by acceleration, यानी कि acceleration is F upon total mass. लेकिन अगर ये येलो ब्लॉक आपको स्लिप कर रहा होता, आप यहाँ पे कोई और ही फोर्स F2 लगा रहे हो, जिस कारण से ऐसा देखा गया कि ये M1 जो है इस, इस वेज पे अलोंग द इंक्लाइन स्लिप कर रहा है with some acceleration A1. This acceleration is with respect to the wedge, ठीक है। वेज के ऊपर इस एक्सेलरेशन से वो नीचे गिर रहा है और ये वेज जो है वो आपको राइट साइड A2 से मूव कर रहा है। अब क्योंकि यहाँ पे दोनों का एक्सेलरेशन सेम नहीं है, दोनों साथ साथ मूव नहीं कर रहे हैं, तो आप दोनों को एज अ सिस्टम ट्रीट नहीं कर सकते, आपको दोनों बॉडीज को सेपरेटली ड्रॉ करना पड़ेगा।
ठीक है, take m1 and m2 as system a big cross, you can not do that. Clear है? अच्छा, अब ये जो यहाँ पे आप वैरायटी देख रहे हो ये बेसिकली एक क्वेश्चन भी है, तो लगे हाँ तो चलिए हम लोग इसको भी एक बार ही डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमसे क्या कहा जाता है, हमसे पूछा जाता है कि इस A1 की एग्जैक्ट वैल्यू क्या है। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं we have drawn the free body diagram of this yellow block separately. हमने क्या किया है, इस ब्लॉक को तो पहली बात एक पॉइंट मास की तरह यहाँ पे बनाया है, इस पे आपको नॉर्मल लग रहा होगा इस तरीके से और डाउनवर्ड डायरेक्शन पे इसका वेट लग रहा होगा mg, ठीक है। अब इस नॉर्मल का आप चाहो तो दो कंपोनेंट ले लो, which is your n cos theta in the vertical direction and n sin theta in the horizontal direction. अब आपका ये जो ब्लॉक था वो तो भैया राइट साइड आपको एक्सेलरेट कर रहा था with some acceleration a1। तो इस पॉइंट मास पे अगर आप ध्यान से देखिए तो राइट डायरेक्शन में सिर्फ n sin थीटा ही है, यानी कि n sin theta has to be m into a one. और वर्टिकल डायरेक्शन में तो ये आपको मूव कर नहीं रहा, यानी कि जो n cos थीटा है वो आपको mg के बराबर होना चाहिए। तो n cos theta is equal to mg। अगर हम दोनों इक्वेशन को डिवाइड कर दे तो हमें क्या मिलेगा, tan theta is equal to a one by g, यानी कि जो आपका एक्सेलरेशन a1 है वो है g tan थीटा के बराबर। इसका मतलब इस पूरे सिस्टम का exact acceleration g tan theta होना चाहिए, तभी आपको ये दोनों ब्लॉक एक साथ मूव करेगा विदाउट स्लिपिंग। ये ब्लॉक इसके ऊपर तब स्लिप नहीं करेगा, यानी इस F1 की वैल्यू भी आपको फिक्स हो जाती है, which is m1 plus m2 multiplied by a1 which is g tan theta. तो ये भी हमसे क्वेश्चन कभी-कभी पूछ लिया जाता है। बढ़िया है। अब यहाँ पे आपका आता है concept of pseudo force, right. ना जाने बहुत से बच्चे इससे परेशान क्यों हैं, बिल्कुल भी डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट नहीं है। हालांकि कोई भी सवाल आपको बिना इसके मदद के सॉल्व किया जा सकता है, लेकिन स्टिल इसको जानना ज़रूरी है, कुछ सवालों में हेल्प मिलता है। तो यहाँ पे आप ध्यान से देखिए, आपके सामने एक ब्लॉक है जो कि ग्राउंड पे रेस्ट पे रखा हुआ है। यहाँ पे दो ऑब्जर्वर है, एक ऑब्जर्वर ऐसा है जो कि ग्राउंड पे ही है, वो ऑब्जर्वर खुद रेस्ट पे है, राइट। ऐसे फ्रेम को कहते हैं इनर्शियल फ्रेम। ऐसा फ्रेम जिसका एक्सेलरेशन जीरो हो, अगर उस फ्रेम में कोई ऑब्जर्वर है तो उस फ्रेम को हम लोग कहते हैं इनर्शियल फ्रेम। और यहाँ पे एक और ऑब्जर्वर है जो कि एक एक्सेलरेटेड फ्रेम में है। ये ऑब्जर्वर एक ऐसे ट्रॉली में है जो ट्रॉली राइट साइड एक्सेलरेट कर रही है विद द वैल्यू ए। तो इस फ्रेम को हम लोग कहते हैं नॉन इनर्शियल फ्रेम। अगर आपका फ्रेम का एक्सेलरेशन जीरो नहीं है तो उसे हम कहते हैं नॉन इनर्शियल फ्रेम। अब यहाँ पे फ्रेम की ही बात है, अगर आप ऑब्जर्वर ए से पूछोगे कि भैया इस ब्लॉक के बारे में कुछ बताओ, तो वो बोलेगा कि ये ब्लॉक जो है वो रेस्ट पे है, जो कि सही बात है, जो कि फैक्ट था, ठीक है। लेकिन अगर वही बात आप इस ऑब्जर्वर बी से पूछोगे तो आप ध्यान से देखो, ऑब्जर्वर बी को तो ऐसा लगेगा ना कि ये ब्लॉक लेफ्ट साइड एक्सेलरेट कर रही है विद द वैल्यू ए।
ऑब्जर्वर बी जो है वो तो अपने रेस्पेक्ट में रेस्ट पे है, तो अगर ये खुद राइट साइड जा रहा है तो उसे ये ब्लॉक लेफ्ट साइड अपने से दूर जाता अज्यूम होगा, राइट right? और उसे सिखाया गया है कि अगर किसी बॉडी का एक्सेलरेशन ए है, यानी कि उस पे 100% फोर्स लग रहा होगा मास इनटू एक्सेलरेशन, तो वो बोलेगा कि इस बॉडी पे आपको लेफ्ट डायरेक्शन में एक फोर्स लग रहा है which is equal to mass into acceleration, right. And आप सभी जानते हैं कि रियलिटी में तो ये फैक्ट है नहीं, इसका मतलब ये एक फॉल्स फोर्स उसको लगाना पड़ रहा है just to justify his physics, right. तो ये फॉल्स फोर्स को ही कहा जाता है सूडो फोर्स। अब आपको यहाँ पे बस ये ध्यान में रखना है कि सूडो फोर्स का मैग्नीट्यूड क्या होता है। तो सूडो फोर्स का मैग्नीट्यूड होता है mass of the body multiplied by acceleration of the frame. और सूडो फोर्स का डायरेक्शन क्या होता है? तो फ्रेम के एक्सेलरेशन के अपोजिट डायरेक्शन में। फ्रेम राइट साइड एक्सेलरेट किया था तो सूडो फोर्स इस पे हम दिखाएंगे लेफ्ट डायरेक्शन में। क्लियर है एकदम? तो यही आपका सिंपल सा कॉन्सेप्ट है सूडो फोर्स का। Pseudo force is nothing but a false force, a fictitious force, एक ऐसा फोर्स जो कि नॉन इनर्शियल फ्रेम में अगर कोई बंदा बैठा है तो उसे लगाना पड़ेगा ही पड़ेगा। क्लियर है एकदम? अच्छा, अब यहां पे आप एक सिंपल सा एग्जांपल देख सकते हैं just to understand the concept of pseudo force. आपने ये सवाल 100% देखा ही देखा होगा अपने प्रिपरेशन के टाइम पे। आपके सामने यहाँ पे एक ट्रॉली है, उसके अंदर एक पेंडुलम है, बेसिकली एक स्ट्रिंग है, उसके साथ एक बॉब मास अटैच्ड है। अगर ये पूरा सेटअप आपको राइट साइड मूव कर रहा है विद सम एक्सेलरेशन ए, तो ये जो धागा है वो आपको theta angle with the vertical बना के रखता है, राइट right? हमसे यहाँ पे बेसिकली ये थीटा एंगल पूछा जाता है। तो इसको सॉल्व करने का दो तरीका है, एक तो सिंपल तरीके से सॉल्व कीजिए, लेकिन हम लोग यहाँ पे इसे ज़बरदस्ती सॉल्व करेंगे सूडो फोर्स के कॉन्सेप्ट से। सो बेसिकली हमें अपने ऑब्जर्वर को कहाँ बैठाना चाहिए? हमें अपने ऑब्जर्वर को बैठाना चाहिए इस गाड़ी के अंदर। तो ये रहा मेरा ऑब्जर्वर, इस फ्रेम के अंदर जाके बैठ गया है। और अगर आप इस ऑब्जर्वर से पूछोगे कि भैया क्या ये बॉब मूव कर रहा है, तो वो बोलेगा नहीं, क्योंकि उसके रेस्पेक्ट में तो ये बॉब चुपचाप यहीं पे है। ठीक है, पहला ऑब्जर्वेशन, ऑब्जर्वर के रेस्पेक्ट में ये बॉब रेस्ट पे है, इक्विलिब्रियम में है। तो वो क्या करेगा, वो इस पार्टिकल पे पहले तो सारे फोर्सेस को दिखाएगा। सबसे पहले वो रियल फोर्सेस दिखा देगा which is tension T along the धागा एंड एम जी। और एक और दिखाना पड़ेगा सूडो फोर्स जो लगेगा लेफ्ट डायरेक्शन में, mass into acceleration of frame. Frame आपको राइट साइड जा रहा है तो सूडो फोर्स लग रहा है लेफ्ट साइड, ठीक है। अब वो इस टेंशन का एक कंपोनेंट लेगा which is T cos theta, और यहाँ पे हो जाएगा टी साइन थीटा। अब उसके लिए तो ये पार्टिकल भैया रेस्ट पे था, यानी वो बोलेगा कि भैया ये जो टी साइन थीटा है वो एम ए के बराबर है और जो टी कॉस थीटा है वो एम जी के बराबर है। दोनों इक्वेशन को लिखेगा, दोनों को आपस में डिवाइड करेगा, तो यहाँ पे tan theta is equal to A by G आ जाएगा, यानी कि आपको अगर एंगल थीटा पूछा जाता तो थीटा हो जाता tan inverse A by G, और अगर आपसे ए पूछा जाता है तो जी टैन थीटा हो जाएगा, ठीक है। कल को आपसे अगर धागे में टेंशन टी पूछता है तो इक्वेशन नंबर वन और टू को स्क्वायर करके ऐड कर दीजिए, राइट। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं T square sine square theta बनेगा, T square cos square theta बनेगा, टी स्क्वायर को कॉमन लीजिए तो sine square theta plus cos square theta आपको वन हो जाएगा, and you will get this result ultimately, T is equal to mass under root A square plus G square, ठीक है, राइट। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे हम लोग एक और सवाल देखते हैं। अब ये सवाल बेसिकली जेईई एडवांस के लिए तो है ही एप्लीकेबल, लेकिन इस बार jee mains में भी आपको पूछा गया था ये सवाल, राइट। इस सवाल को सॉल्व करने के लिए सूडो फोर्स के कॉन्सेप्ट का होना थोड़ा सा ज़रूरी है, नहीं भी होता है तो चलेगा, लेकिन होने से ईजी पड़ता है। सवाल को ध्यान से देखिए, यहाँ पे आपके सामने एक वेज है, उसके ऊपर एक ब्लॉक है, there is no friction anywhere, ठीक है। <clears throat> अच्छा, अब ये जो ब्लॉक है वो नीचे भी स्लाइड करता है, राइट। अब ये जो ब्लॉक है ना वो इस बड़े वाले वेज पे नॉर्मल ऐसे लगाता है, और इस वाले नॉर्मल के लेफ्ट कंपोनेंट के वजह से ये वेज आपको पीछे भी जा रहा है विद सम एक्सेलरेशन ए टू, ठीक है। तो हमसे ए टू पूछता है, हमसे ए वन पूछता है। ए वन क्या है? Acceleration of this yellow block with respect to the wedge, यानी इस वेज पे अगर कोई खड़ा हो जाए तो उसे इस ब्लॉक की एक्सेलरेशन सिर्फ ए वन दिखाई देगी डाउन द इंक्लाइन, राइट। तो अगर ग्राउंड फ्रेम से सोचो, ग्राउंड फ्रेम से सोचो तो इस ब्लॉक का, इस वेज का जो एक्चुअल एक्सेलरेशन है वो तो ए टू है लेफ्ट साइड में, लेकिन इस पार्टिकल का यानी इस येलो वाले ब्लॉक का जो एक्सेलरेशन है वो दो है। एक है अलोंग द इंक्लाइन ए वन और दूसरा ए टू भी है, ये दोनों आपस में हमेशा कांटेक्ट पे है। तो अगर वेज पीछे जा रहा है तो ये ब्लॉक भी आपको पीछे जा रहा होगा विथ एक्सेलरेशन ए टू, राइट। तो इस ए टू और ए वन का जो रिजल्टेंट होगा that is going to be the actual acceleration of this M one, ठीक है। यहां तक बात समझ में आ गया। अब हमें यहां पे सिर्फ एफबीडी बनाना है, इक्वेशंस लिखना सीखना है, ठीक है। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे एफबीडी बनाएंगे इस बड़े वाले वेज का। तो इस वेज पे अगर आप ध्यान से देखें तो नॉर्मल एन टू लग रहा होगा, राइट, इस सरफेस के परपेंडिकुलर, और ये एन टू कौन लगाएगा? ये येलो वाला ब्लॉक लगाएगा। ध्यान से देखिए FBD of M two ground frame में, यानी ग्राउंड पे बैठ के कोई आदमी इसको सॉल्व कर रहा है, बना रहा है इसका डायग्राम। तो इस एन टू का दो कंपोनेंट है, नीचे की तरफ एन टू कॉस थीटा। अब ये एंगल थीटा आप यहां से ज्योमेट्री का इस्तेमाल करके लिख सकते हैं। तो नीचे लगेगा आपको एन टू कॉस थीटा, यहां लगेगा लेफ्ट साइड में एन टू साइन थीटा। अगर आप ध्यान से देखें तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में लेफ्ट साइड में सिर्फ एन टू साइन थीटा ही एक लौता फोर्स है। तो आप ये बोल सकते हैं कि जो एन टू साइन थीटा है that is nothing but M two into A two. So N two sine theta is equal to M two into A two, equation number one. Vertical direction में आपको ये पूरा सिस्टम मूव तो कर नहीं रहा है, तो आप यहाँ पे देख सकते हैं ग्राउंड पे एक तो आपको लगेगा N one contact force, M two G है और यहाँ पे आपको एन टू कॉस थीटा भी है, यानी कि जो आपका एन वन है वो N two cos theta plus M two G के बराबर है। हालांकि हमें यहाँ पे लिखना नहीं पड़ा है क्योंकि ग्राउंड पे कोई फ्रिक्शन है नहीं, तो उसकी ज़रूरत है नहीं अभी फिलहाल। अब हम लोग यहाँ पे बात करते हैं इस वाले ब्लॉक का। इस वाले ब्लॉक का हमने एफ बी डी बनाया है with respect to which frame, wedge वाला फ्रेम, यानी कि एक ऑब्जर्वर है जो कि इस वेज पे ही जाके खड़ा हो गया है, तो उसे क्या क्या फोर्सेस दिखाई देंगी इस वाले पार्टिकल पे। रियल फोर्सेस तो उसको दिखाना ही पड़ेगा, नॉर्मल एन टू और एम वन जी, राइट, जो उसका वेट है। अब ये जो वेज है वो आपको पीछे जा रहा है विथ एक्सेलरेशन ए टू, राइट, तो सूडो फोर्स लगेगा right side which is mass into acceleration of the frame, ठीक है। अच्छा, अब जो ऑब्जर्वर इस वेज पे खड़ा है उसे तो ये पार्टिकल डाउनवर्ड डायरेक्शन में अलोंग द इंक्लाइन आपको मूव करता दिखाई देगा विथ एक्सेलरेशन ए वन। अब उसे इक्वेशन लिखना है तो हमें सारे फोर्सेस पता करने होंगे इस एक्सेलरेशन ए वन के अलोंग। तो इस एम वन ए टू का भी कंपोनेंट लेना होगा, इस एम वन जी का भी कंपोनेंट लेना होगा, एक अलोंग द इंक्लाइन और एक perpendicular to the incline, right. Using this angle theta geometry you can see that down the incline जो आपको फोर्सेस आने वाले हैं that is M one G sine theta plus M one A two cos theta, और यहाँ पे आपको आएगा M one G cos theta, ऊपर की तरफ आपको इस नॉर्मल एन टू में ही ऐड हो जाएगा M one A two sine theta, ठीक है एकदम। अच्छा, अब यहाँ पे आप ध्यान से देखिए तो डाउन द इंक्लाइन आपको टोटल फोर्स यही है, so this total force is equal to mass into acceleration, equation number two यहाँ पे लिखा हुआ है। और परपेंडिकुलर टू द इंक्लाइन अगर आप ध्यान से देखें तो ये पार्टिकल आपको मूव कर नहीं रहा है, यानी कि N two plus M one A two sine theta should be equal to M one G cos theta, जो यहाँ पे इक्वेशन नंबर थ्री में है। अगर आप ध्यान से देखिए तो आपके पास एक, दो, तीन इक्वेशन है और वेरिएबल आपके पास कितना है, वेरिएबल आपके पास कितना है तो वो भी आपके पास तीन ही है, which is N two, A two and A one. So तीन इक्वेशन, तीन वेरिएबल, आप इसे सॉल्व कर सकते हैं to get the values of A one, A two and normal. Clear है? और आपसे यही तीन चीज पूछा जा भी सकता है क्वेश्चन में। क्लियर है एकदम? अच्छा, अब यहाँ पे हमारा जो लास्ट टॉपिक आता है which is your variable force. आपके पास एक पार्टिकल है और इस पार्टिकल पे जो फोर्स लग रहा है वो क्या तो टाइम का फंक्शन हो सकता है, पोजीशन का फंक्शन हो सकता है, या फिर इवन वेलोसिटी का भी फंक्शन हो सकता है। तो वैसे केस में हमको इंटीग्रेशन का इस्तेमाल लेना पड़ता है। सबसे पहला केस, अगर वो टाइम का फंक्शन है तो आप यहाँ पे क्या लिखेंगे, that force is equal to mass into acceleration, mass into, अब एक्सेलरेशन को लिखेंगे dv by D T, क्योंकि लेफ्ट साइड आपको टाइम का फंक्शन था, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, आप इसे इंटीग्रेट कर देंगे, राइट। मान लेते हैं कि आपका इनिशियल कंडीशन कुछ ऐसा था कि समय शून्य पे पार्टिकल का कुछ वेलोसिटी u था, at some general time t particle का वेलोसिटी v है। आप इसे इंटीग्रेट करेंगे, जो भी आपसे सवाल में, में पूछा गया है, मांगा गया, आप सॉल्व कर सकते हैं।
सपोज कीजिए आपको जो फोर्स है वो पोजीशन का फंक्शन है, F is a function of x। इस केस में आप जब मास इनटू एक्सेलरेशन लिखोगे तो अब आप a को dv by dt ना लिख के v dv by dx लिखो, ठीक है। अब आप इसे दोबारा से क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे and you you know put the limits to get the result. Third and the last case is if the force is a function of your velocity. तो यहाँ पे दो चीज हो सकता है, एक तो आप इसे v dv by dx लिख दो, राइट, या फिर आप इसे dv by dt लिख दो। आप चीजों को रीअरेंज करो एंड then integrate. Clear एकदम, राइट। एग्जाम्पल के तौर पे मान लीजिए आपको सवाल में ये बोलता है कि a ball is dropped from h height. आपने h height से एक बॉल को ड्रॉप किया है, जब वो बॉल नीचे जा रहा है तो उस पर हवा की वजह से ऊपर के डायरेक्शन में एक ड्रैग फोर्स लग रहा है, रेजिस्टिव फोर्स लग रहा है, and that force is a function of velocity. That drag force is equal to C V square where c some constant. हमसे ये पूछ रहा है find the speed after falling h height. तो जब आपका बॉल h height नीचे गिर चुका है तो उसकी स्पीड कितनी है इवेंचुअली, राइट। तो हमारे सामने ये सिचुएशन है, समय शून्य पे आपका बॉल जो है वो रेस्ट पे था, आपने उसे ड्रॉप करा है तो वो नीचे गिरता है। किसी जनरल टाइम टी पे मान लेते हैं पार्टिकल का जो वेलोसिटी है वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में v है, उस पर डाउनवर्ड डायरेक्शन में तो mg लग रहा होगा, लेकिन ऊपर की तरफ उस पर cv square लग रहा है। क्लियर एकदम। तो अगर आप ध्यान से देखें तो इस बॉडी पे नेट फोर्स कितना लगेगा, mg minus C V square, and that net force is equal to mass into acceleration. अब क्योंकि यहाँ पे लेफ्ट साइड में वेलोसिटी का फंक्शन था तो राइट साइड में हमने a को लिखा है v dv by dx, ठीक है, v dv by dx हमने लिखा है। आप चीज़ों को रीअरेंज करेंगे, आप लिमिट लगा देंगे। शुरुआत में पार्टिकल आपको जीरो पोजीशन पे था, सो x इक्वल टू जीरो पे उसका स्पीड भी जीरो है, और जब वो h height नीचे गिरा है तो उसका स्पीड मान लीजिए v नॉट है। अब आपको इसे इंटीग्रेट करना है। अब इंटीग्रेट करना आपको यहाँ पे इसको आना चाहिए, यहाँ पे आपको लगाना पड़ सकता है सब्स्टिट्यूशन मेथड। नीचे वाले पूरे फंक्शन को कुछ टी स्क्वायर मान लो या फिर कुछ जेड स्क्वायर मान लो, और फिर आप यहाँ पे लगाओ substitution method to integrate it. Clear एकदम। So this is how you can handle each and every problem of laws of motion. अब यहाँ पे आप ध्यान से देखिए आपके पास और कौन कौन से इंपॉर्टेंट लिंक्स है। ये एक लिंक है जो कि बेसिकली एक शॉर्ट ट्रिक सिखाता है कि इस तरीके के कॉम्प्लिकेटेड प्रॉब्लम्स को आप कैसे विद इन सेकेंड सॉल्व कर सकते हैं। उसके अलावा constraint motion in rigid rods, wedge, strings और पुल्ली ब्लॉक्स पे आपको एक एक मिनट के अंदर यहाँ पे वीडियो है। ये सभी लिंक आपको इस पीडीएफ में भी है और नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी है। इसके अलावा हमने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी सॉल्व करके रखे हैं, ज़रूर से आप इन सभी को सॉल्व करें, ज़रूर से डेफिनेटली सॉल्व करें अपने सेल्फ इंप्रूवमेंट के लिए। हमने फेब अटेम्प्ट, मार्च अटेम्प्ट, जुलाई, अगस्त 2021 का सारा किया है, 2020 के भी है and some top previous year questions भी है यहाँ पे, ठीक है। सभी लिंक इस पीडीएफ में आपको दिया हुआ है।
राइट। और इसके अलावा लास्ट में हमारा ये तीन बहुत इंपॉर्टेंट है, हमारा जितना भी Revision वीडियोस है उसका प्लेलिस्ट का लिंक, हमारा जितना भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का सोल्यूशन है उसके प्लेलिस्ट का लिंक, और ये हमारा आखिरी में गोल्ड माइन लिंक है जहां पे हमारे चैनल का जितना भी वीडियोस है सभी ऑर्गेनाइज्ड वे में इस एक्सेल फाइल में रखा हुआ है, ठीक है। आई होप आपको ये पूरा सेशन इंटरेस्टिंग लगा है, समझ में आया है, and we shall meet in the next video which is going to be on friction. तब तक के लिए take care and bye bye.